छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में नियमितीकरण की मांग को लेकर एन एच एम संविदा स्वास्थ्य विभाग की हड़ताल छठवें दिन पर जारी रही। आपको बता दें कि पिछले छह दिनों से कर्मचारी नियमितीकरण की मांग को लेकर गुहार लगा रहे हैं, लेकिन सरकार उनकी इस मांग को नहीं मान रही। सरकार और कर्मचारियों के बीच चल रही इस खींचातानी के बीच कोरोना मरीज, संदेही और अन्य लोगों को परेशानी हो रही है। होम आइसोलेशन में कोरोना से लड़ रहे मरीजों को दवाइयां नहीं पहुंच पा रही हैं। जांच सेंटरों में कर्मचारियों की कमी के कारण लोगों की जांच भी नहीं हो पा रही है। इसके अलावा छह बजे मिलने वाली कोरोना पॉजिटिव की सूची रात दस बजे मिल रही है, जिसके कारण समय पर कोरोना मरीजों को अस्पताल में शिफ्ट नहीं किया जा रहा। होम आइसोलेशन के मरीज कहां जाए, क्या करे, कुछ समझ नहीं पा रहे। संघ का कहना है कि हम पहले ही सामूहिक इस्तीफा सौंप चुके हैं। ऐसे में जब तक हमारी नियमितीकरण की मांग पूरी नहीं होती या फिर कोई ठोस आश्वासन सरकार के द्वारा नहीं दिया जाता, तब तक हम काम पर वापस नहीं लौटेंगे। वहीं इस पूरे मामले में नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक ने सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए कहा कि इन दिनों हर कोई धरना आंदोलन कर रहा है। सरकार में आने के बाद कांग्रेस अपनी जन घोषणा पत्र को अमल नहीं कर रही है। सरकार को नेता प्रतिपक्ष के ने नसीहत देते हुए कहा कि इन कर्मचारियों की बर्खास्तगी करने के बजाय बातचीत पर रास्ता निकालना चाहिए। छत्तीसगढ़ बिलासपुर से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट।
ये एन एच एम का विरोध हो रहा है, कार्यकर्ता हड़ताल पे है।
देखिए, लगातार कर्मचारी आंदोलनरत हैं, केवल एन एच एम का नहीं कि इसमें आप देखेंगे कि इसके पहले आपके विद्या मितान लोगों ने धरना किया, उसके पूर्व जिन शिक्षकों का नियुक्ति हो गई वो की धरना किए, और अभी ये वर्षों से काम कर रहे हैं। इस सरकार में आने के पहले कांग्रेस ने अपना जन घोषणा पत्र जारी किया और उसमें कहा गया कि अनियमित कर्मचारी को नियमित किया जाए। इसके लिए उनके द्वारा मेमोरेंडम दिया गया, उसके बाद में कोई सुनवाई नहीं हुई। आखिर बाध्य होकर के उनको सड़कों में आना पड़ा। मैं मुख्यमंत्री जी से और स्वास्थ्य मंत्री जी से आग्रह करना चाहता हूं कि बर्खास्तगी करने के बजाय उनसे बातचीत करनी चाहिए, बातचीत करके उसका रास्ता निकालना चाहिए, उनको आश्वस्त करना चाहिए कि नियमित किया जाएगा, उसमें भले अभी ना करें लेकिन जब करना चाहे उनको आश्वस्त ये करना चाहिए कि आपके नियमितीकरण होगी, आप काम पर लौटें और लौट करके पूरे काम आप करें सुचारू रूप से। इसके लिए आश्वस्त करने की आवश्यकता है, पहल करने की, बातचीत करने की आवश्यकता है। लेकिन सरकार के द्वारा जो पहल करनी चाहिए और बातचीत करनी चाहिए, सरकार को ऐसा लगता है कि छत्तीसगढ़ के जनता से कोई उनको सरोकार नहीं है, चाहे कोई मरे कि बचे, वो अपने टेक में बैठे हुए हैं। ये ठीक नहीं है।
क्या?
परेशानी आ, यही है, कोरोना काल में देख रहे हैं कि हम सब एकजुट होके यहाँ पे आ रहे हैं। जो चीज़ें हम सरकार को बताने या बोलने या मतलब अपनी तरफ से बात करने की कोशिश की, जिसमें लग रहा है कि हमको ध्यान नहीं दिया गया, इसलिए हमको ये सब करना पड़ रहा है। और परेशानी यही है कि शासन हमारा सुन ले। हम चाह रहे हैं सिर्फ हमको एक लिखित में, हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमको अभी दे, हम तो ये कह रहे हैं कि वो छः महीना साल भर जो भी है वो हमको एक लिखित में दे दें कि इतने दिनों में किया जाएगा। क्योंकि चौदह फरवरी को जब कार्यक्रम हुआ था उसमें स्पष्ट बोला गया था कि ये साल किसान का है और अगले साल आप लोगों का है। हम इसमें बहुत आशान्वित हैं और हम चाहते हैं कि सरकार हमारी सुध ले, हमारे बारे में सोचे और हमको सिर्फ एक लिखित में दे दिया जाए कि हाँ आपका इस समय पे कर दिया जाएगा। उसके बाद हम तथा स्थान जहाँ पे जिस तरीके से जिस पद पे पदस्थ हैं कार्य कर रहे हैं वो करेंगे, परंतु जब तक हमको उस तरीके से लिखित में नहीं आता है हम ऐसे ही तटस्थ बने रहेंगे। मैं मनीषा अवस्थी।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।